Hello everyone, welcome to Evolution Classes. आज की इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं Sicke cell anaemia. नोट्स आप साथ के साथ बनाते जाएं, हैंड रिटन नोट्स के साथ ये सारी चीज़ें हम लोग क्लियर करेंगे। तो सबसे पहली डिजीज़ जो हम जेनेटिक डिसऑर्डर में पढ़ रहे हैं वो है autosomal recessive disease sickle cell anaemia. Transmission की अगर बात की जाए तो ट्रांसमिशन होता है पेरेंट्स से ऑफस्प्रिंग में, लेकिन जब भी आपको ये ट्रांसमिशन देखने को मिलेगा जब दोनों ही पेरेंट्स कैसे होंगे, कैरियर होंगे डिजीज़ के। मतलब दोनों पेरियर, अ, पेरेंट्स जो हैं एटलीस्ट कैरियर होने चाहिए, मतलब उनके पास वो जीन होना चाहिए जिसकी वजह से Sicke cell anaemia होता है। बाकी Sicke cell anaemia जो है वो पॉइंट म्यूटेशन का भी एग्जाम्पल है, क्योंकि पॉइंट म्यूटेशन में क्या होता है कि किसी एक जीन में ऑल्ट्रेशन होता है। तो यहाँ पर लिखा भी हुआ है disease is controlled by single pair of allele. Disease को कंट्रोल करने के लिए एक सिंगल पेयर होता है एलील का, मतलब सिंगल जीन के द्वारा ये कंट्रोल किया जा रहा है, वो है एच बी ए और H B S. H B A हम बोलते हैं नॉर्मल वाले को, एच बी एस मतलब Sicke cell anaemic. Okay, तो यहाँ पे हीमोग्लोबिन की चेन अफेक्ट होती है, इसलिए हम इसको एच बी से शो करते हैं। बाकी पॉसिबल जीनोटाइप्स क्या-क्या हैं, अगर नॉर्मल है तो फिर H B A, H B A हम लिख-, लिखेंगे, लेकिन वहीं पर अगर कैरियर है तो एक एच बी ए और दूसरा वाला जो एलील है वो एच बी एस हो जाएगा। लेकिन अगर अफेक्टेड है तो दोनों ही alleles H B S, H B S होंगे, तभी वो अफेक्टेड होगा। मतलब ऐसे केस में जो मदर या फादर होंगे उनको डिजीज़ होगी, ठीक है। उसके बाद ये देखिए, ये एन सी ई आर टी में एक डायग्राम है, काफ़ी इंपॉर्टेंट डायग्राम है ये, मैं थोड़ा सा एडजस्ट कर देती हूँ। तो ये देखिए, ये देखिए, ये नॉर्मल में दिखाया हुआ है ये डीएनए, और ये अफेक्टेड में दिखाया हुआ है। फिर इस डीएनए से जो एमआरएनए बना है वो एमआरएनए सिंगल स्टैंडर्ड होता है, डीएनए डबल स्टैंडर्ड होता है, इसीलिए आपको एक जीन, एक कोडॉन जो है वो दिखाया हुआ है, लेकिन उसके दोनों स्ट्रैंड्स के दिखाए हुए हैं। फिर ये एमआरएनए में आप देखेंगे तो अफेक्टेड में क्या दिक्कत आ रही है, अफेक्टेड में जो एमआरएनए बन रहा है उसमें जो कोडॉन है वो जीयूजी है। ओके, होना क्या चाहिए था, अगर यहाँ पर ये सीटीसी ये वाला नॉ-, ये वाला नॉर्मल है हीमोग्लोबिन की चेन में, और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इस कोडॉन में जी ए जी, फिर इसका कॉम्प्लीमेंट्री जो है वो सी टी सी है, और इससे जो एम आर एन ए बन रहा है वो जी ए जी कोडॉन वाला है। तो जी ए जी से बनता है ग्लूटामिक एसिड, लेकिन जी यू जी से बनता है, जी यू वाले जितने भी कोडॉन्स होते हैं उन सबसे वेलाइन बनता है। इसको याद रखने के लिए आप गुआवा से याद रख सकते हो, गुआवा। जी यू वाले जितने भी कोड्स होते हैं, चाहे वो जी यू यू हो, चाहे वो जी यू ए हो, चाहे वो जी you see, चाहे वो जी यू जी हो, इन सबसे वेलाइन बनते हैं। तो असल में होता क्या है कि ये गड़बड़ हो रही है सिक्स्थ पोजीशन पे। सिक्स्थ पोजीशन पे आप देखेंगे कि सिक्स्थ पोजीशन पे इस चेन में सिक्स्थ पोजीशन पर जो अमीनो एसिड बनना चाहिए था वो ग्लूटामिक एसिड बनना चाहिए था, पर गलती क्या हुई कि जी यू जी हो जाने की वजह से, सिर्फ पॉइंट म्यूटेशन हो जाने की वजह से सिक्स्थ प्लेस पे ग्लूटामिक एसिड ना बन के वेलाइन बन गया।
क्या बन गया? वेलाइन। और उसी की वजह से ये पूरी गड़बड़ हुई है और Sicke cell anaemia नाम की डिजीज़ हुई है। तो कॉज देखिए, कॉज में लिखा हुआ है change in single gene. Single gene में चेंज आया, क्या चेंज आया? Replacement of G A G to G U G, जिसकी वजह से सब्सटीट्यूशन हो जाता है ग्लूटामिक एसिड का। इसको हाईलाइट कर लेना, सब्सटीट्यूशन ये वर्ड यूज़ किया जाता है पूरा, ये पूरा जो लाइन है ये यूज़ की जाती है कि substitution of glutamic acid, glutamic acid को जी एल यू से शो करते हैं बाय वेलाइन। तो होना सिक्स पोजीशन पे ग्लूटामिक चाहिए था, लेकिन ग्लूटामेट भी बोलते हैं इसे, ओके, लेकिन वेलाइन हुआ। ऐसा आपको हीमोग्लोबिन की बीटा चेन में देखने को मिलेगा। तब हीमोग्लोबिन की जो बीटा चेन होती है, अल्फ़ा और बीटा ये दो चेन होती हैं, इनकी भी यूनिट्स होती हैं, alpha one, alpha two, beta one, beta two. तो बीटा चेन में गड़बड़ हुई है, सिक्स पोजीशन पे ग्लूटामिक की जगह पर वेलाइन आ गया है, ओके। यही है इंपॉर्टेंट, ये, ये आपको याद रखना है। और ऐसा हुआ क्यों है? पॉइंट म्यूटेशन की वजह से, ए की जगह पर यहाँ पर यू आ गया है, उसी की वजह से पूरी गड़बड़ है। अब इसकी वजह से हो क्या जाता है, इसकी वजह से जब पॉलीमराइजेशन होता है हीमोग्लोबिन की चेन का, तो उसमें म्यूटेशन आपको देखने को मिलेगा। और जिसकी वजह से हुआ क्या है, लो ऑक्सीजन टेंशन पे पॉलीमराइजेशन हो रहा है, जिसकी वजह से आरबीसी की शेप जो कि डिस्क शेप होनी चाहिए थी या बायकॉनकेव होनी चाहिए थी, वो अभी कैसी शेप हो जाती है, सिकल जैसी हो जाती है। सिकल फार्मिंग में, एग्रीकल्चर में आपने देखा होगा कुछ इस तरह का एक डिवाइस रहती है, उसको बोलते हैं सिकल। तो सिकल जैसी शेप हो जाती है, इसी को बोलते हैं क्रिसेंट। क्रिसेंट मून जो होता है, तो क्रिसेंट शेप भी इसी शेप को बोला जाता है। होना चाहिए था बाइकॉनकेव या डिस्क शेप, लेकिन हो गया सिकल लाइक, ओके। इसके बाद नेक्स्ट देखिए, तो देखिए कैसे डिजीज़ ट्रांसफ़र होती है, इसके लिए मैंने यहाँ पर भी शो किया गया है। तो पेरेंट और जीनोटाइप, ये पेरेंट, पेरेंट मदर कैरियर लिए है हमने और फादर भी कैरियर लिए हैं। कैरियर लिए हैं तो कम से कम एक एलील जो है वो एच बी एस होगा, एच बी एस होगा। तो दोनों हमने कैरियर लिया, किसी को अफेक्टेड नहीं लिया। ना मदर में डिजीज़ शो हो रही है, ना फादर में डिजीज़ शो हो रही है, तब भी प्रोजेनीज आप देखोगे कि अफेक्टेड मिल जाएंगे। तो मदर कैसी है, H B A, H B S, और फादर कैसे हैं, H B A, H B S. और प्रोजेनीज जो बने हैं वो ये देखिए, एच बी ए के साथ एच बी ए जाएगा। आपको, आप इसको इस तरह से भी शो कर सकते हैं और आप पनेट स्क्वायर की मदद से भी कर सकते हैं। तो ये देखिए एच बी ए के साथ एच बी ए आया तो ये नॉर्मल मिल गया आपको। एच बी ए के साथ एच बी एस आएगा तो ये आपको कैरियर मिल गया। एच बी एस के साथ एच बी ए आएगा तो ये आपको कैरियर मिल गया। लेकिन एच बी एस के साथ एच बी एस अगर आ गया तो ये अफेक्टेड हो जाएगा। तो मतलब ये है कि 25% चांसेस अगर मदर फादर दोनों ही कैरियर हैं तो 25% चांसेस हो जाते हैं कि डिजीज़ जो है वो किसी प्रोजेनी में आएगी, 25% प्रोजेनी, ओके। तो ये था Sicke cell anaemia. अगर आपको ये टॉपिक अच्छा लगा हो, मेरा एक्सप्लेनेशन अगर आपको समझ आया है तो आप वीडियो के कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और नोट्स साथ ही साथ बनाएं।
आगे आप किस टॉपिक का एक्सप्लेनेशन चाहते हैं ये भी ज़रूर बताएं।